नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's blog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को अपने indoor plants के कलेक्शन के साथ साथ जो है अपने गार्डन के खूबसूरत indoor plants जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं और कहीं ना कहीं वो पौधे आप लोगों की भी पसंद होंगे, वो दिखाने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर मेरे चैनल पर आप न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहला जो यहाँ पर आप लोगों को कलेक्शन दिख रहा है मेरा, ये सारे के सारे एग्लोनिमा हैं। अब तक मेरे गार्डन के अंदर आप लोगों ने जो एग्लोनिमा की वैरायटी देखी होगी उसमें ये लिपस्टिक एग्लोनिमा, ये दो पॉट के अंदर लगे हुए थे, जिनसे मैंने कटिंग और सेपरेशन के थ्रू कुछ नए प्लांट बनाए हैं। ये देखिए, एक छोटा सा प्लांट ये है, एक कटिंग मैंने ये लगा रखी है, एक कटिंग मैंने ये लगाई, इसकी पत्तियां तो गिर गई लेकिन देखिए जो है इसके अंदर खूब सारी ग्रोथ आ रही है और रूटिंग भी हो गई इसके अंदर। उसके बाद एक प्लांट मैंने ये लगाया और ये चारों मेरे नहीं हैं, मैंने किसी ना किसी के लिए इसको जो है रखा हुआ है, लगाकर मुझे देना है। उसके बाद एग्लोनिमा की ये वैरायटी, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। इसके पत्ते बहुत ही बड़े बड़े साइज के हैं और ये प्लांट भी काफ़ी बड़े हैं। एक ही पॉट मैंने लिया था, सेपरेशन से मैंने इसको दो बनाया है। उसके बाद एक ये वैरायटी है मेरे पास एग्लोनिमा की। रेड और पिंक एग्लोनिमा भी मेरे पास थे, लेकिन पिंक मेरा जो है वो मर गया, लेकिन रेड वाला जो है उसको मैंने किसी तरीके से बचा लिया है, लेकिन अभी पत्ते उसके अंदर नहीं हैं, ग्रोथ हो रही है। इसके बाद ये आपका जो है, इसको कैटरीना बोलते हैं, क्या बोलते हैं मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है। एक ये वैरायटी है। उसके बाद ये सिल्वर डस्ट है और मेरे पास सिल्वर डस्ट के दो प्लांट हैं, एक ये ऑनलाइन आया था तो एक ये मेरे पास पड़ा हुआ है। बहुत ही प्यारे फ्लावर्स इस टाइम पर खिल रहे हैं आपकी राखी वेल के अंदर। सारे रेड कलर्स के जो हैं वो फ्लावर्स खूब सारे खिल खिल के आ रहे हैं। और यहाँ पर एग्लोनिमा की और भी सारी वैरायटी है मेरे पास। एक ये है, यहाँ पर एक ये रखी हुई है, एक ये है और एक यहाँ पर ये है। एक वैरायटी मेरे पास ये छोटे छोटे पत्तों वाली, एक ये है। तो मतलब एग्लोनिमा जो है वो मेरे पास काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में है और एक अच्छा खासा कलेक्शन है मेरे पास एग्लोनिमा के प्लांट्स का। उसके बाद मेरे गार्डन का जो दूसरा प्लांट मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगता है वो है फिडल लीफ फिज। पत्ते तो इसके जो हैं वो कोई बहुत ज़्यादा जो है कलरफुल कॉम्बिनेशन तो नहीं रखते हैं, लेकिन इनके पत्तों की जो ग्रीनरी है, जो शेप है, जो स्ट्रक्चर है पत्तों का, जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अलग है और काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। फिडल लीफ फिज, इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है, अगर आप लोगों को देखना हो तो आप जाकर देख सकते हैं। फंजीसाइड का छिड़काव किया है मैंने इनके पत्तों के ऊपर तो ये मुझे प्लांट जो है बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। एग्लोनिमा के बाद मेरी ये दूसरी सबसे ज़्यादा जो है वो मेरा सबसे ज़्यादा डिज़ायरेबल प्लांट था। मैं इसको नर्सरी जाता था तो सबसे ज़्यादा इसी को ढूंढता था, मुझे मिला तो मैं लेके आया। इसके बाद जो अगला प्लांट है ये आपकी जो है फेलोडेंड्रॉन फैमिली को बिलोंग करता है। इसको फेलोडेंड्रॉन बर्किन के नाम से जानते हैं। मेरे पास फेलोडेंड्रॉन की इसके अलावा दो और वैरायटीज़ हैं, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा अगर फेलोडेंड्रॉन में कोई प्लांट पसंद आता है तो वो है फेलोडेंड्रॉन बर्किन। मुझे तो लगता था कि ये कैलेथिया फैमिली से बिलोंग करता है स्टार्टिंग में, जब मुझे इसके बारे में बहुत पता नहीं था, लेकिन बाद में मुझे पत, मुझे पता चला कि ये फेलोडेंड्रॉन फैमिली का प्लांट है और बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। अब मैं सोच रहा हूँ एक प्लांट यहाँ से इसको सेपरेट करके एक नए पॉट के अंदर डाल दूँ, जिससे ये दोनों ग्रोथ करें। और ये साइड में बिल्कुल यहाँ देखिए कितनी दूरी है इनके अंदर, ये इतनी दूरी पर ये निकल के आया है, तो इसको मैं एक दूसरा पॉट दे दूँ। अगला प्लांट जो है ये है कैलेथिया का। कैलेथिया जो है ये मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। मैंने इनको ऑनलाइन लिया था और विंटर में बहुत ज़्यादा सफ़र किया मेरे इन प्लांट्स ने, लेकिन अब जो है ये अब ग्रोथ करेंगे और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। मैं सोच रहा हूँ इनकी टॉप मोस्ट सॉइल जो है वो थोड़ा चेंज कर दूँ। एक दिन मुझे खा मैं इनको खाद दूंगा और खाद देने के बाद जो है इनकी ऊपर की सॉइल जो है वो पूरी तरीके से सोच रहा हूँ कि चेंज कर दूँ, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत से प्लांट हैं, लेकिन विंटर के अंदर इनके पत्ते देखिए किस तरीके से जलने से लगे थे बिल्कुल। लेकिन यहाँ नीचे से ये न्यू ग्रोथ भी ले रहा है और मे भी जो है अब ये और भी ज़्यादा अच्छा करे। मेरे पास मैंने बताया ना रेड एग्लोनिमा को मैंने बचा लिया है। ये देखिए, ये मैंने नीचे वाला पार्ट लगा दिया था और नीचे से ही देखिए इसके अंदर तीन चार न्यू ग्रोथ जो है वो निकल के आई हैं। अगला प्लांट जिसे मैं बहुत ही जैसे अच्छा मानता हूँ ये है आपका जीजी प्लांट। जीजी प्लांट भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है और ये भी बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट है। मैंने भी इसको एक ही, जब भी जाइए तो कोशिश ये कीजिए कि ऐसा प्लांट लीजिए जिससे आप एक से कई बना सकें। देखिए मैंने एग्लोनिमा में भी ऐसे ही किया था और जीजी में भी मैंने यही किया। जब मैं लेके आया तो मैंने इसके दो पॉट जो है वो तैयार कर लिए और अब ये नए नए नीचे से पफ बनाकर जो है वो पहले से भी ज़्यादा घने हो रहे हैं। अगला पौधा जो है वो पोथोज फैमिली को बिलोंग करने वाले हैं, नियॉन पोथोज और गोल्डन पोथोज। और मैंने तो जो है मार्बल क्वीन भी लगाया था, लेकिन मेरा मार्बल क्वीन अच्छे से चला नहीं। ये फिलहाल मतलब आपका ये नियॉन पोथोज जो है ये मेरे पास इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में हो चुका है। मैंने हर बार हैंगिंग बास्केट के अंदर इसको लगाया है। उसके बाद ये एंजॉय पोथोज है, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। तो ये पोथोज की अलग अलग वैरायटी हैं जो काफ़ी अच्छा कर रही हैं मेरे गार्डन के अंदर और देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी लग रही हैं। और दोस्तों अगला पौधा है क्रिप्टेंथस का। क्रिप्टेंथस भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। मैंने इसको रिपोर्ट करने के बाद इसकी गुड़ाई नहीं की, तो नीचे से बहुत सारे बीट्स जो हैं वो अब निकल रहे हैं।
और इसमें तो बहुत छोटे छोटे देखिए नीचे से पप्स कितने सारे निकल रहे हैं और बहुत छोटे थे। मैंने सोचा था कि इनको सेपरेट करूँगा जब मैं रिपोर्ट करूँगा, लेकिन मुझे काफ़ी छोटे दिखे तो मैंने नहीं किया। लेकिन अब यहाँ से मुझे लग रहा है ये ग्रोथ कर कर बड़े हो जाएंगे जब थोड़ा, तो मैं यहाँ से निकाल कर जो है इनको एक नया सेपरेट पॉट जो है वो अलग से दे दूँगा। तो ये है जो है इधर इस साइड के। अगला प्लांट जो मुझे बहुत प्यारा लगता है ये है मेरा शेफलेरा का। देखिए कितनी कलरफुल लीव्स हैं इसकी, ग्रीन, येलो और थोड़ा थोड़ा जो है जहाँ पर ग्रीन और येलो का कॉम्बिनेशन बना है वहाँ पर जो है एक बहुत ही प्यारा सा कलर जो है वो ऑलरेडी बन गया है। इधर इस साइड में देखिए जो इसके नए पत्ते निकल के आ रहे हैं ये भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और मेरे पास इसका जो है एक छोटा पौधा भी है, ये वाला, इसकी इसको उसकी मिनिएचर वैरायटी बोल सकते हैं क्योंकि उसके पत्ते बड़े साइज के हैं और इसके पत्ते जो हैं वो थोड़ा छोटे छोटे साइज के होते हैं। अगला प्लांट जो है वो आपका क्रिस्टीना का है। और क्रिस्टीना जो है अगर आप ढेर सारे लगाते हैं तो जब इसके ये नए पत्ते जो निकल के आते हैं, ये देखिए ग्रीन के साथ ऑरेंज का ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है वो कितना प्यारा लग रहा है। और अगर ये खूब घना जब बन जाता है तो काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। तो Christina one of the most जो है मतलब फेवरेट प्लांट है लोगों का, अगर वो इंडोर कुछ लगाना अगर पसंद करते हैं तो। बाकी अगली लिस्ट में जब मैं एग्लोनिमा को आप लोगों को दिखाऊंगा तो आप लोगों को ये पता चल ही जाएगा कि एग्लोनिमा जो है वो मेरे सभी प्लांट्स में जो है वो फेवरेट सभी फेवरेट प्लांट्स में जो है एक अपना स्थान रखता है। मैंने बहुत सारी इसकी कटिंग वगैरह भी लगाकर जो है इससे नए पौधे जो हैं वो तैयार किए हैं। काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। एग्लोनिमा भी मुझे जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। अगले प्लांट्स जो हैं आपके ये ड्रेसिना विक्टोरिया के हैं। ड्रेसिना के तो वैसे मेरे पास जो है वो बहुत सारे पौधे हैं। एक ये ग्रीन सॉन्ग ऑफ इंडिया है, एक ये वेरीगेटेड सॉन्ग ऑफ इंडिया है। लेकिन जो है अगर देखा जाए तो मुझे सबसे ज़्यादा जो प्यारा लगता है वो ड्रेसिना विक्टोरिया और ड्रेसिना महात्मा लगते हैं। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं, गार्डन के अंदर काफ़ी अच्छा लुक भी क्रिएट करते हैं। अगला प्लांट जो है आप लोगों का ये है क्रोटॉन का। क्रोटॉन जो है मेरे पास कई सारी वैरायटीज़ हैं। ये गोल्डन डस्ट है आपका, और गोल्डन डस्ट के भी मेरे पास दो प्लांट हैं और एक ये मेरे पास क्रोटॉन की वैरायटी है। मैंने इनको बड़ा पॉट जब दे दिया है तो अब ये फिर से जो है वो नई ग्रोथ जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छी कर रहे हैं। मैंने इनको पिंच कर दिया था तो पिंचिंग के बाद ये कई सारी नई ब्रांचेज भी बना रहे हैं। नीचे से देखिए कितना सारा घना ये हो रहा है। तो क्रोटॉन जो है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। ये है मेरे पास जो है अलग अलग वैरायटीज़ के जो है फेलेडेंड्रॉन। ये तो ग्रोथ नहीं किया था, मैंने इसको ऑनलाइन लिया था, लेकिन अब यहाँ से फुटाव इसके अंदर आ रहा है और ये तो ग्रोथ कर रहे हैं, इनके अंदर नए नए पत्ते जो हैं वो निकल कर आ रहे हैं। एक ये है।
तो ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगते हैं। अगला प्लांट जो इंडोर रखना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये है आपका क्वाइन प्लांट। मेरा तो क्वाइन प्लांट बीच में एक बार जो है इसके पुराने पत्ते जितने थे वो लगभग ख़राब से हो रहे थे, यहाँ से देखिए, लेकिन अब जो नए पत्ते निकल के आ रहे हैं अच्छे लग रहे हैं और इसके अंदर फ्लावर्स भी बन रहे हैं देखिए छोटे छोटे। तो ये क्वाइन प्लांट भी मेरा जो है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। अगला प्लांट जो है वो आपके डेफनबाकिया की अलग अलग वैरायटीज़ हैं। ये डेफनबाकिया जो है एक आपका प्लांट ये है डेफनबाकिया का, और दूसरा प्लांट जो है वो ये है। और मेरे पास इसका एक और होगा, वो थोड़ा ख़राब हो रहा था लेकिन अब वो धीरे धीरे करके रिकवर कर रहा है। तो इसकी भी अलग अलग वैरायटीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ तो आपके सामने दो है, बाकी इसकी और भी वैरायटीज़ जो है वो आती हैं। मैंने एक पूरा वीडियो इसके ऊपर बनाया है डेफनबाकिया की अलग अलग वैरायटीज़ पर। तो ये है दोस्तों। और इसके अलावा जो है मेरे पास पेपरोमिया है। पेपरोमिया की भी बहुत सारी वैरायटीज आती हैं, एक से एक खूबसूरत पौधे जो है इस फैमिली को बिलोंग करते हैं। तो आप पेपरोमिया भी जो है वो अभी जाकर नर्सरी से ला सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। और ये है मेरे क्रोटॉन कटिंग से लगे हुए जो मैंने तैयार किए हैं, ये भी काफ़ी प्यारे लगते हैं। तो ये हैं दोस्तों वो खूबसूरत पौधे जो मेरे इंडोर गार्डन के अंदर लगे हुए हैं। और भी बहुत सारे हैं लेकिन मैंने आज वही आप लोगों को दिखाया जो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.